जमो कश्मीर जहां धारा 370 से जूज रहा है, वहीं देश के कई राज पानी की तेज धारा से जूज रहे हैं। आए दिन बाढ़ प्रवावित इलाकों की कुछ ऐसी तस्वीर आती है जो दिल को छूज आती है। एक ऐसी ही तस्वीर पानी पानी हो चुके महराश के सांगली से आई है। सेना के जवानों का पैर छूते महिला का वीडियो सोशल मीडिया पे खुव वाइरल हो रहा है। बाढ़ में फसी महिला को देवदूद बन कर आए सेना के जवान रिलीफ बोट से सुरक्षित जगह पर ले जा रहे हैं। जिंदगी और इंसानियत की ये खुबसूरत तस्वीर हर किसी को भावुक कर देगी। रिलीफ बोट पर बैखते बैंगनी रंका स्वेटर पहने महिला दोनों हाथों से जवान के पैर चूती है। और जवान उसे ऐसा करने से मना करते हैं। महिला फिर दोनों हाथ जोड़कर कुछ बुदबुदाती है। शायद वो भगवान का शुक्रिया अदा कर रही है और फरिष्टे बनकर आए सेना के जवानों को दुआएं दे रही है। इसके बाद महिला दूसरी तरफ खड़े जवान के भी पैर चूती है। हमारे देश की सेना चाहे मुसीवत में फसे हर इंसान को बचाना अपना कर्तव्य समझती है। चाहे वो हाथ पत्थर फेकने वाले हो या फिर पैर चूने वाले। हम आज भी मारने वालों से बड़ा बचाने वाले को मानते हैं। और हमारी सेना हर बार लोगों की सुरक्षा के लिए सबसे आगे होती है। R9 TV के लिए अनुसिंग की रिपोर्ट